नमस्का साथियों और केंद्रिय मंत्री ने कहा है कि नागरेकों को हानी पहुंचाने वाली टेक्नोलोजी की नहीं होगी अन्मती और AI के बर्तमा स्वरूप से नहीं है नौकरियों पर किसी तरह का संकट और आप देखतें कि चैट जीपीटी बनाने वाली ओपन AI कि CEO ने पिधान मंत्री मौधी इसे भेट की हुई है एक बात और आप लोगों को बता दूँ देखे जब कंप्यूटर आ रहे थे न देश में उस समय भी कहा जा रहे थे कि कंप्यूटर इंसानों की आप देखतें कि नौकरी छीन लेंगे और ये कर देंगे वो कर देंगे दुनिया भर के आरोप लगे थ इंसान है और ये आई हो ये आप देखे जैट जीपीटी हो आप देखेंगे कि उसका अपना अलग छेत रहेगा और मानों का इंसान का अलग छेत रहेगा और मानों की बराबरी नहीं कर सकता है आप देखें इंसान उसे बना रहा है क्या इंसान की बराबरी कर सकता है विलक डिजिटर रूप से ससक्त मना कर नागरिकों को एलेक्टोनिक रूप से उपलब्द कराई जाती है और एक जुलाई 2015 को इसे सुरू किया गया था ठीक है दबाएं सामिल है और गिलकलाईड ए आर वा मैट फार्मिंग हाइड्डो किलोराइड की एक गोली की कीमत आप देखें दस दसमलाव जीरो तीन रूपे तैह की गई टैफ्षिन ब्रोमीलेन ट्राई हाइडडेट वा डाइकलो डाइकलो फैननेक फ्रोडियम की एक गोली की की कीमत आप देखें कामूल 20.59 रुपे तैह होगा और इससे क्या रहेगा कि आसानी से लोग तैह कर पाएंगे खरीद भी पाएंगे अब आप देखें कीमत खुद अगर दुकानदार तैह करने लगें कंपनिया तैह करने लगें तो फिर आप देखते हैं कि बहुत सारे गरी लिए मनीपूर केमारे मैं आपको बता देता हूँ यह आप देखेंगे कि यह है मनीपूर आपका पूरवी भारत में आप देखेंगे यह मनीपूर है इंफाल इसकी राजधानी आप लोग देखेंगे और इसकी सीमा trading अ से लगती अंतर अरा श्रास्ती सीमा म्यानमार से लगती है और एसे केंदसासित प्विदिस बनाया गया था 1956 में पूर्ण राज्य का दरजा 1972 में मिला था अभी बार्तमान में यहां की राजपाल अनुसुया ओई की है मुकमंत्री एन्वीरेंसिंग है विधान सभा में 60 सीटे है राज्य सभा में 1 सीटे है लोग सभा में 2 सी कियो मीटर में आप देखेंगे कि आपका मनी पूर फैला हुआ है क्या फैल हुआ मनी पूर फैला हुआ हुआ महला पाहलवान को लेकर कुस्ती महासंग कारयाल है पहुंची SIT यह आप लोगों ने देखा है कि जो पूर्व भारती कुस्ती महासंग के अध्यक्ष और भाया अरब सागर में सक्री चक्वाद अगर असर नहीं डालता तो अब तक बिहार ज्यारखन बंगाल समेथ पूर्वोत्तर भारत के अधिकान सेश्य में मानसून की बारिस हो रही होती है और आप देखते हैं कि दच्छेड पर्श्यम से मानसून हमारे हाँ सबसे जान्दा होती है एक बार केरल चलिए आप लोग ये आप देखें केरल आपको देखने को मिलेगा तिरुवनन्दपुराम इसकी रादधानी है और इसकी सीमा करनाटक और तमिलाडू से लगती है ये आप लोग अरब सागर देख रहे हैं एक नवंबर 1956 में राज बनाए गया था वरत्मान में यहां की राजपाल आरे मुहमद खान है मुखमंत्री पिनरई बिजैन है केरल में विधान सबा में 140 सीट हैं राज्य सबा में 9 सीट हैं लोग सबा में 20 सीट हैं 38,863 वरक किलूमीटर में ये फैला हुआ है आपका 400 करोड रुपे के गवन की मामले में रियल इस्टेट कंपनी M3M के मालिक रोग बंसल गरपतार हुए है एडी ने बंसल को गरोगराम इस्तित कोठी से जब्त की 60 करोड रुपे मुल की फरारी समयत कई लगजरी कारे और 5.75 करोड रुपे की सोने की इंटे 15 लाग नगदी रामत कई आपते जिना दस्तावे और डिडिल साक्ष और वही खाते भी जब्त किये गए है और एडी की बात करें तो इन्फोर्समेंट डारेक्टेट की बात हो रही है इसकी स्थापना का हुई थी एक माई 1956 में नई दिल्ली में आप लोगों को हेड़क्वार्टर देखन की बात हो रही है और आप देखेंगे कि इसकी स्थापना का हुई थी एक अपरेल 1963 में नई दिल्ली में इसका हेड़क्वार्टर देखने को मिलेगा जेनता जनक हर नौबा भारतिये डाइविटीच का सिकार है जो आप देखते हैं डाइविटीच की सी महामारी की तरह काली गई लौटरी यह आप देखते हैं कि माफिया जो अतिक एहमत था जिसकी आप देखते हैं कि गोली मार का हत्या कर दी गई थी उसी के जो कबजे में किये हुगा था जमीट उसी की बात हो रही है यह उत्तर पिदेश की बात हो रही है लकनव इसकी राधानी अंतराश् में 100 सीट है, राजी सभा में 30 सीट है, लोग सभा में 80 सीट है, योगी आदित नातिहा के चीम मिनिस्टर है, आप खुद देख लीजे, अतीक की कोगोली मारने के बाद सब भूल गया, सब नॉर्मल हो गया, इसलिए तो कहते हैं कि किसी के जाने से जिंदगी किसी की रुखती नहीं है, और किसी को जादा कोई फरक भी नहीं पड़ता है, मौधी सहब के दोरे में अमेरिका से बड़े रक्चा सहयों के संखेत मिल रहा है, क्योंकि अमेरिकी दोरे पे जा रहे है हमारे पिदानमंत्रीशों, डबलू टीसी के फाइनल की रन में रहाने ने बचाई अवैद बालू खनन मामने में बिहार बंगाल बाजारखन में एडी के चापे पड़े हैं, और 27 स्थानों पर उही है चापे मारी, डेड करूर रोपे नगत और कई मात्पून दस्तावे जब्त हुए, कंपनियों पर बिहार सरकार को 250 करूर रोपे का नुकसान पहुंचान अंग्रेजी अखवार की रिपोर्ट ब्रामक है, रिपोर्ट को आधार बना कर कॉंग्रेश ने भाजा पर किया था हमला, इस सिंगौल के साथ माउंट बेटन की तस्वीर नहीं होने का दिया जबाब, इतुरू वदू थुराई आदी नम ने अपने बयान में कहाई कि मास मनी, पिल्ले, सिंगौल सौपे जाने की घटना को के एक पित्यक्ष दर्सी है, उन्होंने हाली में इस वच रूप से उस घटना का बढ़न किया है, कि उन्होंने याद किया है कि माउंट बेटन को सिंगौल सौपने की अपनी जिम्मेदारी को आधी नम ने सपलत्वा पू कि मीडिया का एक बर्ग लगातार हमें बदनाम करने का पिर्यास कर रहा है, सिंगौल के साथ माउंट बेटन की तस्वीर इसलिए नहीं है, क्योंकि आधी नम की लोग उस समय अपने साथ केमरा लेकर नहीं चलते थे, वे सिंगौल से अपने गए थे और अपनी जिम्मेदा राजा होता था, उसे आधी नम जो गुरू होते थे एक तरह से, वो इस सिंगौल को सौंक देते थे, सत्ता की रूम में की अब सत्ता आपके पाँच पहुंच चुकी है, अभी हाली में नए संसद भवन में इसे रखा गया है ना, तो इसलिए बात हो रही है, और लौड मा कर नए संसद भवन में रख दिया गया, यह आपकी ख़बरे राष्टी राध्धानी दिल्ली से जुड़ी हुई है, खेल-खेल में पढ़ना सीखेंगे आंगनवाडी के बच्चे, और SCERT की मदब से बच्चों के लिए तियार की गई 35 तरह की बिशेष्ट किट, बच्चों को पढ़ाने के लिए 2000 आंगनवाडी कार करता हो, कुद्या जाराय पर सीख़ण, अच्छी बात है, देश भर में 4 लाख लोगों की जान भी बचाएगा जल जीमन मिसन, और प्रेय जल और स्वक्षिता मंतलाले की कहने पर विश्व स्वास्त तंगठन का अध्यान है, और मिसन का लक्ष पूरा होने पर डायरिया जैसी बिमानियों का कम खर से होगी 101 अरब डॉलर की बच्च गाओं में पानी की विवस्ता में महलाओं को नहीं खपाना होगा अपना समय, फिती दिन 6.6 करोड घंटे बचेंगे उनके, फिती दिन आप देखेंगे 6.6 करोड घंटे बचेंगे, और 62 फिती सथ ग्रामीट घरों में अब तक नल से जल की आपूरती की हो चुकी ये जिसन की बात हुई है, इसकी इस्थापना 7 अपरेल 1948 में हुई थी, जेनेवा सुझेलेंड में इसका हेड़कॉर्टर आपको देखने को मिल जाएगा, हॉम मिनिश्टर साहब ने दिये अमरना थेात्रियों के लिए रात्री में भी हबाई एकसे बाया उपलब्द कराने के ने देश, एह हिंदू धरम में आप देखते हैं कि अमरना थे आत्रा पर जाते हैं न लोग, तो उसी की बात हो रहे हैं, पिदेश और पंजाब में नहर को लेकर आप देखते हैं कि बगावत चलती रहती, लड़ाई चलती रहती हैं, उनी की बात हो रही हैं, समवधाय कोसल विकास में सामिल होंगे नई सस्थान, अब तक पॉली टेक्निक कॉलेजों पर ही था जिम्मा, अब आई टी आई बच् परकार की आलोचना करने वालों बाले राहुल गांधी को परवोला हमला, यह आप देखेंगे, जी ट्वेंटी के बारे में आप लोग बताईए, हम लोग कई बार बात कर चुके हैं, आई स्मानी यहजना के बारे में अगर हम लोग बात करें, तो आप देखें की, आई स्मान भारत पिधान मंत्री जन आरोग यह ज़ना की बात हो रही है, जो स्वास्तिचित में आप देखें की लोगों को फायदा मिलता है ना उसी की, 23 सितमबर 2018 में इसे शुरू किया गया टेक्नोलोजी की इस्तेमाल से सरकारी सिवाओं को घर-घर पहुंचाया ये हमारे होमनेश्टा साहब कहने केंद्रिये गिर्यमंत्री चीन से रणनेथिक रूप से किया जाये मुकाबला ये आप देखते हैं कि कॉंग्रेस की राष्टी अध्यक्षिस साहब कह रहे हैं 2000 की नोट बदलने पर सुप्रिंग कोट का ततकाल सुनवाजी से इंकार किया गया गर्मियों की छुटियों के बाद मामले को सीजी आई की समक्च रखा जाएगा सुप्रिंग कोट की बात करें तो सर्वोच चदालत है हमारी समिधानिक संस्ता है समिधान की अनुछेट 124 की तहट इसकी स्थापनिया की बात की गईगी 28 जन्मरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी अभी 2000 की नोट बापसी लिए जाने है न तो उसी की बात हो रही है सरकार ने विलासिता की चीजों पर खर्च की रेलवे सुरक्षा निदी जैराम रमेश ने आरोक लगाया मौधी सरकार ने रेलवे सुरक्षा निदी का दुरुपेव किया भी आप देखते हैं की दुरगटना हुई उसी को लेकर बात हो रही है सुखोई की उड़ान, हिंद महासागचित में सुखोई की उड़ान के मैदान के दौरान उसमें टैंकर बिमान से इनन भी भरा गया देख लिजे, ए जेनरेटिव, ए आई से भारत की उत्वादन चमता वड़ाने में मिलेगी मदद, यह आप देखिए उत्दोगिक संगटन, फिक्की की तरफ से एक कहाज गया है वादा करता हूँ कि अर्दवस्था की मजबूती के लिए अंगली चुनाओ में अपना खर्च दुगना करूँगा यह आप लोग देख लिजे, बोट के लिए, इस तरह के कार्टून भी कई एकजाम में पूछ लिए जाते हैं उस पर आपकी राय पूछी जाती ही कि आप इससे क्या सोचते हैं यह आप देख रहें कि राजनीती की खबरें हो रही है और किसी ना किसी राज जुमें हर साल आप देखते हैं कि चुनाओ होता ही रहता है आप सभी जानते हैं अब राजिस्थान आपकी 36 गड़ और मध्वदेश में भी चुनाओ होना है और यह चुनाओ करवाता को होन है Election Commission of India भारती निर्वाचन आयू एक समिधानी संस्ता है समिधान के अनुछे 324 के तैस इसकी स्तापना की बात की गिए 25 जन्मरी 1950 में इसकी स्तापना हुई थी नई दिल्ली में हेड़क्वाटर देखने को मिलेगा पहले इसके मुख चुनाओ आइक कोन थी सुकोमार सेन साहब थे ठीक है एक पुनरवास के इंतिजार में उत्तराखन के 400 गाओं आपदा प्रभावित इन गाओं में मांसून की आहट के साथ ही घुमडने लगीते हैं चिन्ता के बादल और पुनरवास की राह में भूमी बाबजट की उपलबता किसी बड़ी चुनोती से कम नहीं है यह आप देखेंगे उत्तराखन देहरादुनिस की रादधानी इसकी सीमा आप देखें चाइना नेपाल से लग रही है राज्यों में आप देखें हिमाचल पिदेश उत्तर पिदेश से लग रही है उत्तर पिदेश से अलग करके बनाया गया था बिधान सबा में 70 सीट है, राज्य सबा में 3 सीट है, लोग सबा में 5 सीट हैं देखने को लेंगी, पुसका सिंग धामी यहां के चीम में निश्टर है, बिहार के कैथ वलिया में देवादी, देवसंग बिराजेंगे राम लला, विराट रामाइड मंदिर की स्वरूप का स्क यह 17 जून से मंदिर के पाइलिंग के लिए आउट, ले आउट का काम सुरू होगा, और 27 परवरी 2025 को बिराट रामाइड मंदिर में बिलेक ग्रेनाइड की एक सिला से निर्मे 33 फिट उचे सिबलिंग की स्थापना की जाएगी, विहार में इस CVI करेगी पंजाब में स्कॉलर्शिप घोटाले की जाच, मामला क्या है, पूश्टमेटिक स्कॉलर्शिप घोटाले का राजपास दैनिक जागरन ने अगस्त 2020 में किया था, उस समाजिक नियाय ससक्तिकर्ण बालसंख्यक विभाग के एडिशनल चीफ सेकेटरी किरपा संकर सरोज ने घोटाले की एक रिपोर्ट तैयार की थी, इस रिपोर्ट में कहा गया था कि विभाग के पास स्कॉलर्शिप के लिए बाटी गई 49 करोड रुपे की रासी की कोई रिकॉर्ड ही नहीं है, या रासी ऐसे संस्थानों को दी गई जिन का कोई अस्तित ही नहीं ह सहा गया था कि जिन निजी संस्थानों से विभाग ने 8 करोड बसूल ले थे, उनका रि आडिट करवा कर उने 16.91 करोड रुपे और जारी कर दिये गया है, लेकिन नए आडिट के आदेश किसने और कब दिये इसका, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, इस कारण विभाग को 24 इस दिसमलाओ 91 करोड रुपे की चपत लगी है, पिदान मंत्री साहब ने आप देखी कि मुंडा, भिर्सा मुंडा को किया नमन, यह आप देखेंगी कि 1875 में जारखन में जन्में मुंडा ने वेटिस आसन के खलाब आदिवासी विद्रो का नेधित किया था ना, वेटिस 25 वर्स की अलपाई में ही उनकी डेथ हो गई थी, तो यह सब उसी की बात, उनहीं की बात हो रही है, आदिवासी उन्हें भगवान मानते थे, यह भी आप जानते हैं, युगल ने साधी कर ली, तो दुसकरम का केश चलाना उचित नहीं है, इलावा धाई कोट ने पॉक्सो एक्ट सहथ पूरी अपराधिक करवाही रद्द की है, इलावा धाई कोट ने, इस तरह के फैसले भी आते हैं, तो उन्हें भी पढ़ लिया करियेगा थोड़ा, आप अपसी सहमती से साधीज कर ली है, तो दुसकरम का केश चलाना उचित नहीं है, इस टिपड़ी के साथ कोट ने बरेली के बराधरी थाने में पॉक्सो एक्ट केता है, दुसकरम के मामले में दर्च परात्मी की सहथ, पूरे अपराधिकारभाही को रद्द कर दिया है, हड़ापकालीन जन जीवन और नगर विकास संग देखिये पुरातत अध्वुत त्रिकोण, यह हर्याना में परवट्रन का नया केंद बना राखागडी, और आसपास की भी कई पुराने पुरातन इस्थल आप लोगों को देखने को मिलेंगे, यह हड़ापकालीन आप लो आप देखिये संपात की पार्ट है, और आपको प्रेलिम्स में मुक परीक्षा में इंटर्व्यू में हर जगए मदद पहुंचाएंगे, और एक सामान जानकारी भी यहां से आपको मिलेगी, कठिन हालात में वहतरी की उम्मीद, यह आप देखिये भारती रजर बैंक, आर एक अपरेल 1935 में इसकी स्थाफना की गई थी, और मुंबई में हेड़क्वार्टर देखने को मिलेगा, RBI की मौदरिक नीती समती यानि की MPC की दो दिन तक चली वेठक के बाद गुरुबार को केंद्री बैंक ने नीतीगत ब्याद दरों को 6.5% पर कायम रखने का फैसला किया, और इस से EMI घटने की उमीद फिलाल भले ही तूट गई हो, लेकिन वर्दमान प्रस्तितियों में लोगों के लिए बहुत बड़ी राहत कही जा सकती है, और मास्तिक किस्तें अभी और नहीं वढ़ने बाली है, और पिछले कुछ समय के दोरान महेंगाई के मोर्चे पर मिली रहात से RBI ने ब्याददरों में बड़ोतरी ना करना ही उचित समझा, इस लिहाज से आप देखिए उसका या रोक अपिक्छा के अनरोफ ही रहा है, हाला कि महेंगाई को लेकर जोकेम अभी भी बने हुए है, और रिजर बैंक भी इन से भली भाती वाकिब है, फि के आर्थिक परिदिस्त पर और भी कई सकारत्मक संकेश सुकून देने वाले हैं, बित्वर्स 2022-23 में सकल घहरेली उत्पात यानि कि GDP के आंकड़ों ने उमीर से कई बहतर तस्वीच दिखाई, और इस दौरान आप देखिए GDP विद्धी दर्स 7.2% रही, जबकि NSO ने इस स Managers Index यानि की PMI का पिर्माना भी तेजी विद्धी के रुजान देखाता है, सेबा छेत में PMI का अगतन अगड़ा 60 से उपर, तो वी निर्मान में आप देखे 58 का रहा है, PMI का 50 से उपर का अगड़ा बहुत अच्छा माना जाता है, इन सभी पहलुँओं कि आधारपरी भा जाताईयां दूर होती देखी हैं, और रूस युक्रैन युद्ध के बाद अंतराश्टी बाजार में कुछ आवसक बस्तूओं के दाम बहुत जानदा बढ़ गए, युद्ध के अंच्छ दौर में दाखिल होने से इन बस्तूओं के संदर में आर्तिक समीकर बिगड़ते दिख रहे थे, लेकिन अच्छी बात है कि बिस्तून ने इस परिस्तिती से ताल मेल वेठा लिया है, और जास अंसादनों से लेकर खाद बस्तूओं की कीमतों में आया स्थाइत इसका संकेत कर रहा है, भारत के लिए भी आयात बिल पर इसकी सकारत मत पईडाम होंगे, और जिससे चालू खाता, घाटी की समस्या का कुछ हद तक समाधान निकलीगा, बीते बित्त बर्स में कोविद के बाद पहली बार कई चेत्रों में सुधार भी देखने को मिला है, कोविद पितिवंद हटने के बाद बिसेस रूप से होटल, रेश्टोरेंट, बिमानन चेत्र के मैं जबज़स तेजी देखने को मिली है, किरसी से लेकर कंस्टेक्शन जैसे बड़े रोजगार प्रिदाता चेत्रों का भी बढ़िया प्रिदरसन देखने को मिला है, घरेलू मांग बिसेसकर सहरी चेत्र में और भोक का सुधरा है, और ऐसे अनकूल परिस्तितियों के बाबजूत कुछ कड़ी चुनोतियां अभी भी बनी हुई है, और जिने अंदेखा नहीं किया जा सकता है, अमेरिका और यूरोप में इस समय आर्थिक की भले ही ठीक ठाक प्रिदरसन कर रही हो, लेकिन आने वाले समय में उहां आर्थिक मंदी की स्तिति को नकारार नहीं जा सकता है, यदि इन बाजारों में मंदी ने दस्तक दी तो देश से होने वाले निर्यात पर भी उसका पितिकूल प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि भारत में भी निर्मित बस तू निर्यात का करीब 35-37 इनी देशों को होता है, और पश्मी देशों में मंदी का केवल निर करती है, यदि यह कमी चालू बित्र वर्स में भी जारी रहती है, तो कोई आश्टर नहीं होगा होना चाहिए, अंक्टार्ट से लेकर आप देखे, OECD की रिपोर्ट इस दिसा में काफी कुछ कहती है, इसके बाब जुद भारत G20 अर्धवस्ताओं में ठीक ठाक FDI परनीती पर काम कर रही है, और इसमें भारत भी एक पिरमुक दाविदार है, लेकिन इस मामले में एक आगासक निवेस गंतब बनने के लिए भारत को कई पहलियों को दुरस्त करना होगा, और इससे नाकेबल देश में विदेसी निवेस की राहे खुलेगी, बलकि बिन्मा से अभी तक assembling ही होती है, जिसके लिए भारी संख्या में कलपोर्जे कई देशों से आयत की जाते हैं, तो निर्यात का लावलगभग बराबर हो जाता है, और इसलिए चीन पिलस बन की बैस्विक रनीती में भारत को एक पिरमुक खिलाडी की रूम में उभारने की राहे में आने वाले आउरोधों को आविलाम दूर करना आवस्क है, पिछले दो महिने के दोरान महंगाई से कुछ राहत जरूर मिली है, लेकिन उससे जुड़े हुए जोकिम अभी भी कायम है, मांसुन सामान रहने के पूरन मान के बाब्यूद अलीनों की असंका बनी हुई है, और अनिश्चित हो गया है, ऐसे में यदि अलीनों और अन्यमोसमी परिघटनाओं का असर बहुत कुछ जानदा ही दिखा तो किर्सी उत्पादनक पर प्रभाव पढ़ना सोभावी के, पिछले कुछ समय में से लगातार महरमान रहे, मांसुन और किर्सी चित के बहतर, पिदर प्रियास किये जाए, तो तेज आर्थिक विड्धी की संभाव उनाएं और मजबूत हो सकेंगी, लेखा के किर्सेल के मुख्य अर्थसास्त्रियन का नाम है धर्म कीर्ती जोसी, आप लोगों से एक और बात यहां कहता हूँ, कि आप लोग NCIT, NCIT पढ़ लीजे, समय रहती ह पढ़ लीजे आप लोग, क्योंकि आप देखते हैं, जो GDP आप लोग सुनते हैं, या मौदरिक संती सुनते हैं, इन साब के बारे में एक जानकारी तो रहेगी, मैं कई बार बता चुका हूँ इनके बारे में, अगर आपको मालू है, तो आप लोग जरूर इनके बारे में सामान जानकरी नीचे लिखिए नैतिकता पर दोहरे मांदन की पर्चे का पर्चे ए पिछले दिनों कोट के दो फैसलों ने देश का ध्यान की चाहे एक फैसला यह था कि एक मान ने अपने सरी के उपरी हिस्से को अपने दो नावाली बच्चों को पैंट करने की अनुमती दी और आप देखे 2018 में इसका वीडियो भी बाइरल हुआ था लोगों ने इसे असलील करार दिया पुलिस ने केस दर्च किया मैला के कलाप पॉक्सो एक्ट और जोवे नाइल जश्टिट एक्ट के तरह धाराएं भी लगाई गई लेकिन अब केरल हाईकोट ने यह कहते हुए मैला को सभी आरोफों से मुक्त कर दिया कि नगनेता का मतलब हमेसा असलीलता नहीं होता है नैतिकता और कानून दो अलग लग बाते हैं और कोई किसी बात को नैतिक मानता है तो कई बार कानून उसे अपराद मान सकता है मीडिया की बहसों में यह बात भी सामने आई कि यदि पुरुष अपने सरीर पर six pack एप्स या मसल्स दिखा सकते हैं कहीं भी टेटू गुदवा सकते हैं तो आकिर महलाएं अपने सरीर पर पेंट के उन्हीं करा सकती हैं उन्हें भी यह चुणने का अधिकार होना चाहिए कि वे अपने सरीर को कितना ढखना चाहती है और कितना ओगाडना है और जिस दूसरे फैसले ने लोगों का ध्यान की चाहिए उसमें मुंबई की एक कंपनी में काम करने वाले दो करमचारियों को कोर्ट ने इसलिए जमानत देने से इंकार कर दिया क्योंकि उन्होंने अपने साथ काम करने वाली महला से कहा था कि उनका फिगर अच्छा है और उसने काफी मैंटेंड कर रखा है आजाथ ने इसे योन उत्पीनन माना और आप देखें योन उत्पीनन माना हैना मज़ेदार की एक तरफ तो अपने सरीर को नगन दिखाना भी अभी व्यक्ति की सुतनता में आता है वहाँ ज्ञान दिया जा रहा है कि नगनता असलीलता नहीं है जो किसी को असलील लग रहा है जरूरी नहीं कि वह असलील हो ही हो इस मामले में मूर्ती सिल्फ के तमाम उधारन पेस्ट कर दिये जाते हैं और चुकि अपनी सरी को महला ने अपने ही बेटों से पेंट करवाया था और सरी उसका है और चौइस भी उसी की है तो इसमें कुछ बुरा नहीं है तूसरी तब दपतर में बातचीत में कोई सहकर्मी अपनी महला साही साती से यह कहे भर दे कि उसका फिगर बहुत अच्छा है तो उसने काफी मेंटेन कर रखा है तो यह योन उत्वीरन हुआ क्यों भला क्या सिर्फ इसलिए कि यह बात साथ काम करने वाले पुरुसों ने कही है अगर कोई इस तरी ऐसा कहती तो भी क्या कोट इसे अपराद मानता है या किसी सारे अपराद की जड़ सिर्फ पुरुसों के ही कहने में है महलाओं की मर्जी की तानसा ही हर एक पुरुस के सिर्फ पर बिन अपराद के भी क्यों लदी हुई है आखिर क अपने बच्चों के सामने दूसरी तरफ अदालत की नजर में अपने अपने किसी साती की तारीख करना भी यो नुत पीड़न है। यदि लड़का और उसके परिवार के जलोग लड़की को देखने आये और ऐसा ही कुछ कह दिया जाए तो क्या उन्हें भी सेक्सूल हरेस्मेंट का दोसी माना जाएगा। उन्हें भी सेजा होगी। या परंपरा के नाम पर भी इस पर कोई चर्चा नहीं होगी। क्योंकि ब बाद कानून के विरुद्ध है लेकिन नैतिक मानी जाती है उसे समाज के तमाम क्रिया कलापव में चलन में रहना चाहिए या नहीं। यदि एक बाद एक जगह सही है तो उसे दूसरी जगह यानि की कानून में क्यों गलत माना जाएगा। और इससे तो समाज का तानावान ही तहस नहस हो जाएगा, माल लिजे की कोई किसी बात को अपनी नैतिकता की अनुसा ठीक मानता है और उसी तरह आचरन करता है लेकिन कानून उसे सही नहीं मानता तो कानून उसे सजाभी कैसे दे सकता है ये दो विरोधावासी बातें क्यों हैं? यदि अच्छे beauty products और उन बिग्यापनों को पिती बंदित करना चाहिए जो बराबर बारब बार और अरतों को अपनी sexy चवी बनाने के लिए उकसाते हैं क्रीम की वह बिग्यापन भी इस क्रीम से तो उनकी उम्र का पता ही नहीं चलता है hair color के वे बिग्यापन जहां कोई सफेद बाल दिखकर अंटी बोलता है और काले बाल होते ही दीदी कहने लगता है जूते कपड़े जो महलाओं का बदन दिखाते हैं वे भी क्यों पिती बंदित नहीं होने चाहिए अब वहाँ सब अपनी च्वाइस का मामला ले आते हैं इसके अलवा आप देखें 36, 24, 36 का फिगर और जीरो फिगर क्या महलाओं ताले में बंद रखने के लिए बनाते हैं मसूर हिरोईन ऐसा कहते हुए पाई जाती हैं कि उनके फिगर और कम उम्मर का दिखने के कारण लोग उन्हें बहुत पसंद करते हैं अगर बेडर्शकों में सेक्सी भावना जगा सकती हैं तो यह उनकी सफलता है और इस पर उन्हें गरव है कि कौन है जो अपनी फिल्मों में किसी मौटी स्तरी को हीरोईन का रॉल देता है और कहानी की मांग हो या हसाना हो तभी मौटी स्तरी उपयोगी मानी जाती है और जो यह गाने लिखे जाते हैं सेक्सी सेक्सी मुझे लोग बोलें या तमाम दुय अर्थी गाने जिनके मायने सेक्सी बोलने से भी जान्दा भीवत्स हैं उन्हें क्यों नहीं रोका जाता है लेखिय का साहितकार हैं, इनका नाम है आप देखे, चमा सर्मा, इनके दुआरा ये आर्टीकल लिखा गया है, इस तरह ये आर्टीकल जरूर पड़ लिया करिएगा, ठीक है? हिद्ढय या मस्तिस, मस्तिस और हिद्ढय की चलने वाले वे मस्तिस्की कुबरीता देते हैं, वेवारिक दिरिष्टी से वे अधिक सफल भी रहते हैं, परन्तु देख काल में इसके भी कुछ पैडाम दिरिष्टीगत होते हैं, वही कुछ लोग भावना प्रधान होते हैं, उनके अधिकांस नेड़े हिदय से सासित होते हैं, अक्सर को उच्छ पतपल ले जाने वाली माहन पेरना इस पूटित होती है, अता पिसन उठता है कि सेष्ट कौन है, मस्तकिस या हिदय, इस अंदर में स्वामी विवेका नंद जी ने कहा कि मस्तिस्क वांग, परंतु हिदय सुन, होने कि अपेक्छा मैं सौ बार यह पसंद करूँग कि मेरे पास मस्तिस बिलकुल भी ना हो, परंतु थोड़ा हिदय वाकी रहे, वस्तिता सुस्क हिदय व्यक्ति में मानवता दम तोड़ देती है, बास्तों में हिदय और मस्तिस में समनवे बिहत आवसक है, हिदय अनन्तों, और परंतु विचार, बुद्धी, निश्चित प सिधानता है, या भावना की, आपके भीतर सांसारिक सफलताओं की आकांचा हैं, या फिर आत्म संतुर्ठी रहने की पिर्वित्ती, ऐसा ना हो कि जीवन भर पच्तावे के साथ जीवन जीना पड़े, जब हिदय वो मस्तिस में से एक चुनाव करता है, तब सही नेड़े न सिक्षा सभी बच्चों का मुलभूत अधिकार है, और इसलिए अनिवार सिक्षा अधिनियम के तहत आर्थिक रोप से कमजोर परिवारों के लिए बच्चों के लिए प्रविस आरेक्षित किये गए, परंतुनीजी स्कूलों के प्रवंदक यदी अभी कतरा रहे हैं, तो उन्हें इसके लिए बाद किया जाना चाहिए, आप लोग बताईए कि किस आर्टीकल के तहत, और किस समिधान संसुधन के तहत सिक्षा को मौली का दिकार में जोड़ा गया था, यह आप लोगों से सवाल है, ठीक है, खुसियां चिनता समन्ती बिवार, यह आप देखे, ब तोनी की बात हो रही है, यह भी आप देखे, छोटे-छोटे कॉलम रहते हैं, इन्हें भी आप लोग देख सकते हैं, मस्तिस्ट को नियनतीत करने का प्रयास, चिप के माध्यम से मस्तिस्ट को नियनतीत करने की पहल केवल कल्पना ही की जा सकती है, जबकि एलनमस्की की कंप होने कि भी असंका जताई जारी है फिर भी यह देखना दिल्चस होगा कि भविस में एकिस पारकार से मानों के लिए सहोगी कि भूमिका निभाएगा और आप देखेंगे कि इसके दोनों पहलू आप लोग देखेंगे इसके positive point और negative point भी देखने को मिलेंगे अगर आप देख सकते हैं यह आप देखें कागच की कस्ती खरी खरी तंज कसाधा आता है एक तरसे वाकई ठोस नतीजा निकलीगा महा जुटान में 2024 के लिए जो आप देख बिहार में आप देख रहें कि 23 जून को एक विपक्षी दलों की बैठक हो रही उसी को लेकर बात हो रही है 2024 में ल और बैसे भी आप लोग जानते हैं कि हमारे देश की राजनीती यहीं जाती पाती हिंदो मुसलिम पर ही ठीकी रहती है सभी को नहीं दी जाए सामजिक सुरक्षा C.E.A. कह रहा है यह आप देखते मुख कार्थिक सलाकार करें मुख कार्थिक सलाकार ने कहें कि गलप रोसा होगा और लोगों को आए कि अवसर तलासने से रोकेगा यह आप देखें तीन से पांस साल तक 10% विकासदर जरूरी है और आप देखेंगे कि हमसे अच्छी रेटिंग फिलिपिन्स की है विटाबुला अमेरिका में भारती होना गरब का विस्ता है आप देखेंगे भारत जैसे देश के लिए सार्भोमिक सामाजिक सुरक्षा की आउधारना बिल्कुल ठीक नहीं है आर्थिक गतिवदी में भाग लेने में अक्चम लोगों को सामाजिक सुरक्षा अवस्त देनी चाहिए घरेलू GDP विद्धी को अच्छा समर्तन विद्धी अनुवान में सुधा आप लोग खाते खुलवाते हैं ना उसी बैंक की बात करा हूँ इसकी स्थावना आप लोग याद रखे कब हुई थी एक जुलाई 1955 में और इसका हेड़कोटर आपको कहां देखने को मिलेगा मुंबई महराष्ट में देखने को मिल जाएगा चांदी में आप देखेंगे एक हजार पचास रुपे उचाल सोना भी बड़ा और सीयर बाजार में लगाता दूसरे दिन ग्रावट देखने को मिली है मारूती ने लॉंच की टूर एच वन मूल 4.8 लाग 4.8 लाग रुपे की एडार ने गो डिजिट को जीवन भीमा कारुवार की मंजूरी दी और बि पर चर्चा कुतियार हैं, FTA यानि की मुप्त ब्यापार समझोती की बात हो रही है, अगर इस समझोता हो जाता है तो ब्यापार करने में आसानी होगी, को ऑपरेटिव बैंकों को मिले जानदा अधिकार, कारोबार विस्तार के लिए खोले सकेंगे नई साखाएं देश में 1514 सहरी सहकारी बैंक हैं, रिड़ लेने बालों के साथ समझोता है, निफ्टान के साथ साथ कर्च को बटे खाते में डाल सकेंगे, 5 साखाएं RBI की अनुमती के मिना खोल सकेंगे, सहरी को ऑपरेटिव, 60-30 कर देने का सक्षम, लक्ष पराप करने की समय सीमा बढ़ाई गई डियो में CEVT के जरिये होगी PhD में दाखला, अच्छी बात है भारत और सर्विया के भी दुई पक्षिये ब्यापार बढ़ाने पर बनी सहमती, राष्टपती दुरोपती मुर्वों गई हुए न, वैल ग्रेडिस की राधधनी आप लोग देखेंगे मेरी कोर्ट मार्सल के लिए तियार हो चुका मंच इमरान खान कह रहे हैं पाकिस्तान की पूर पिधान मंत्री मिस्स में सार्क ने रूसी नागरिक को बचाया, बनाया ने वाला, देख लीजे मुस्कल में ट्रम्प गोपनिये दस्तावेज मामले में बनाये गए आरोपित, अमेरिकी इतियास में अपराधीक आरोप का सामना करने बाले पहले पूर्व राश्पती हैं डॉनल्नल्ड ट्रम्प साहब नैपाली पी-म पिचंड की खिलाब रिट याज का दरच करने का आदेश दिया गया है नैपाल की सुपरिंग कोट ने, माववादी विद्रो की दौरान बाल सैनिकों की इस्तिमाल पर कई देशों में बांचित आतंकी सना उल्ला गफारी अफगानिस्तान में मारा गया है सी चिनफिंग ने सैना से कहा सीमा पर फौलात की दीवार बना दो तिबबती किसानों की जमीन कबजा रहा है चाइना यह आप देखें तिबबत आप लोग देखते ना यह पहले आजाद हुआ करता था बाद में आप देखें कि चाइना ने इस पर कबजा कर लिया था और आप देखें कि लद्दाग हिमाचलपदे सुत्तरा कंडसिक के अरुणाचलपदे पांच राज्यों की सीमा लगती है अगर तिबबत आजार रहता तो हमारी चाइना से सीमा ही न लगती आसांजे को अमेरिका पित्यरपण मामले में बेटिस कोट से लगाए जटका बीकी लीक के संस्थापक जूलियन आसांजे को अमेरिका पित्यरपण से बचने के लिए दाके लिए आजका को लेकर अदालक से जटका लगाए क्यूबा में जासुसी अड़ा बना रहा है चाइना वाल स्ट्रीट जन्रल की रिपोर्ट में किया गया दावा चीन ने अर्वा डॉलर किये है एक सट साल पहले सोविय संग न क्यूबा में तैना किये थे मिसाल 1962 की बात है करनाडा के जंगलों में भी सडाग आप लोग देख रहे हैं इससे आप देखे पर्यावन को भी नुकसान हो रहा है जंगल भी खतम हो रहे हैं ये आप देखे खेल का छेत है Special Olympics भारत की एथलीटों का हुआ सम्मान Special Olympics भारत ने गुरुबार को नई दिल्ली में जवाल लाल नहरू इस्टेडियम के स्पेसल ओलंपिक विस्ट के जिस्म का लिंग खिल 2023 के बर्लिंग में हिस्सा लेने जाने वाले भारती इतलों में सामिल खिलाडियों के लिए एक मसाल रिले और राष्टी बिदाई समारों का आयोजन किया है जापान की चुनोती के लिए तियार भारती टीम भारती टीम सरीवार को जापान के विरुद्ध महला जूनियर होकी यसी अकप से हमी फाइनल में लैक कायम रखने की उतरेगी डबलू एप आई चुनाव के लिए मद्दाता सुची तियार करना भारत सरकार ने भारती कुष्टी महासंग के चुनाव के लिए रेकॉर्ड 23 वे ग्रेंड सलेम से एक कदम दूर है जो कोविक साहब फ्रेंच ओपन में एक मुझ चुवा के साथ सामने फाइनल में होंगी सुवातेक की चुनावति फ्रेंच ओपन महिला सिंगल्स में इंटर मियामी में चुनावतियों की सागर में होंगे लियोन मैसी पीएसजीन के अनवंद की समापती के उपरांद अर्जीन्टिना के इस्टाइकर है ना इस्टार इस्टाइकर इंटार मिलान के लिए सिटी को रोखना बहत कठिनकार है वेस्ट वूड कह रहे हैं मैंचिस्टर सिटी सनिवार को फाइनल में इंटर मिलान की बुरूद दावेदार की रूम में उतरे गए। UPST की तेयारी में देरी बाधा तो नहीं है, मैं इसके नावत्तर किया है, UPST की तेयारी करना चाहती हूँ, पर लगता है कि इसके लिए बहुत जान्दा देर हो चुकी है, यानि कि Master डिगरी करने की बात की बात हो रही है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर आप लोग डिगरी ले रहे हैं ना, आप बारवी के बाद कॉलेज में एड़िसेनल ले रहे हैं, वहीं से आप लोगों को तैयारी शुरू अपनी कर देने चाहिए, क्या कर देने चाहिए, तैयारी शुरू कर देने चाहिए, इसे भी देख लिया करिएगा यहाँ से भी जन्रेल नॉलिज की जानकारी मिल जाती है परीक्षा के लिए भी पॉइंट मिल जाते है इंग्लेंड की लॉडर्स में पहली बार टेस्ट में जीती भारती किरकेट टीम 1986 में आजी के दिन भारती किरकेट टीम ने पहली बार इंग्लेंड की ख्याद लॉडर्स मैदान में टेस्ट मैच जीता था और इंग्लेंड की खिलाब इस मैच में भारती टीम की कप्तानी कपिल देव ने की थी यह सबसे चर्चित मैचों में से एक है जिसे भारत ने 5 बिकेट से जीता था कपिल देव को पिलियर आप दा मैच चुना गया था सौ साल बाद टेम्स नदी के को पार करने के लिए बनाया गया पुल की देश में बैडमेंटन सफलता की न्यूब, महान बैडमेंटन खिलाडी पकास पादुकान का जनम 1955 में आजी बैंगलोर में हुआ था, बर्स 1971 में पहली बार राष्टी चेंपिनसिप जीती और बर्स 1989 में तक लगातार चेंपियन रहे, 1980 में आल इंगलेंड चेंपिनसिप पहले भारती बने, उसी साल विस्व में पहली रैंकेंग में पाने वाले पहले भारती बैडमेंटन खिलाडी भी बने, और बर्स 1980 से 1980 की बीच 15 अंतराष्टी ये किताब जीते, बर्स 1989 में रिटायर होने के बाद आप देखी हुआओ को स्विश्चिक करने के लिए अकैड विलर्ड पिसर मोटापी की चपेट में देश है, और आप देख रहे हैं कब खाना खा रहे हैं, कौन सा खाना खा रहे हैं, लेसेंट में पिकासित ICMR के अध्यन में सामने आई चिंता जनक तस्वीर, और 26.4.3 के साथ गोआ में सबसे जानद डायवटीच के मरीज हैं, 4.8. 6.8.3 की साथ उत्तर पिदेश में डायवटीच के सबसे कम हैं, 31.3% पिदेश में 1.इह में इच्चिंत के अच्छ तम ALEX S 6.30 सामान मुटापा, 49.5.30 पेट पर चर्वी वाले मुटापा, 31.2.30 लोग कॉलिस्टरॉल में अनेमित्ता एंजसी स्थिती में जूज रहे हैं। और आप देख इसलिए हो रहे हैं, बढ़ते सहरी करने और पश्मी जीवन सहली को अपनाने की होड के कारण सहरी गतिविदियां कम हुई हैं। लंबे समय तक बैठे रहने और ब्यायम नहीं करने से लोगों का बजन बढ़ा। और इससे हाई विलड़ पेसर और कॉलिश ट्रॉल में अने मित्ता का खत्रा बढ़ा, तनाव वड़ने और परयाप्त नेन नहीं मिल पाने से भी NCD का खत्रा बढ़ा, और वाकिंग, जागिंग, साइकलिंग, नेमित ब्यायम और स्वस्त आहा लेकर इस खत्री को कम करना सं हैं, उत्तर पिदेश के ग्यारे जिलों में लहल लाएगी काला नमक धान की दो नहीं पर जातियां, और परांपरागत काला नमक धान किबल सिधार्थ नगर में ही देता था अच्छा उत्पादन, बाजार में भरपूम बांग के बात किसान चाहकर भी नहीं कर पाते थी इ इड़िया, जो पन्ना मतकृरिष की बात हो रही है ना, उसी ही की बात हो रही है, जियोग्राफीकल इंडिकेशन यानी भोघली संके तक की बात हो रही है, योग और टहलने से कैंसर फैलने का खत्रा कम होता है, योग तो आप सभी को भी करना चाहिए, स्टूडेंट है, त सामना कर रही है साइक तरब अमिरात UAE के समद्री तट पर भी इसके इससे अचूते नहीं है और ब्यापक प्रमाने पर अपना कोरल खो चुके हैं और ऐसे में उन्हें बचाने और नया जीवन देने तथा समद्री जीवन के सरक्षन के लिए बिविन प्रयास किये जा रहे है इसके लिए UAE और कोरल नर्ससीज का भी सहरा लिया जा रहा है और यहां तेयार कोरल का समद्री तटों पर पुना इस्थापन किया जा रहा है ये movie यां से जुड़ी खब रहे हैं पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं नहीं पढ़ना है तो छोड़ सकते हैं इस तरह से आप देखेंगे कि आज के news paper की कहानी खतम होती है आप लोग पढ़ते रही है enjoy करते रही है आपका कोई सवाल हो मेरे लिए सुजाओ तो आप लोग भेज सकते हैं और मेरी सुब कामना है आप लोगों के साथ हमेशा बने हुई है ठीक है